मा बंगला मुखी धाम गुल मोहर सिटी नजदी के लमा पिंचौंग चाला अंदर में मा बंगला मुखी जी के निमित श्रंखला बद सबताहिक दिव्य हवन यग्य के आयोजन मंदिर परिस्तर में किया गया सरप्रत्म राबनोद्वारा 55 पूजा 65 पूजन नवगरे पूजन उपूजन पूरांत मुखे यजमान संदीप कुमार शर्मा से सह परिवार हवन यग्य में आहुतियां डलबाई गी वहीं हवन्यग्य की पूरण अहुती के प्रांत मा बंगला मुखी धाम के मुख्य सिवादर नवजीत भारतवाचनी आई हुए मा भक्तों से अपनी बात कहते हुए कहा कि जिस प्रकार पानी को कोई जल कोई पानी तो कोई वाटर कहता है इसी तरहें इश्वर को भी कोई हरी कोई अला तो कोई गौड कहता है जैसे मिठाई अलग अलग अकार की होती है उसी तरहें इश्वर भी देश काल के अनुसार अलग रूपों में होते हैं वह उन्हों ने कहा कि जिस तरहें आकाश को बंटा नहीं जा सकता इसी प्रकार इश्वर को भी धर्मों में नहीं पूनम प्रभाकर बावाखन्ना सरोजबाला रजनी रिंकुसानी इशु वर्मा जगदीश प्रताप संजे सोनु शाबडा निखिल चाबडा अवतार सैनी गोरी केतन शर्मा बिलक्षे चुग सौरब गुर्पिल सिंग मुनीश रवी हिमंत प्रिंस अभिशेक बनोट अमित क पूहली सुनील जगी सहीत भारी संक्या में वक्तिजन मौजूद रही वहीं हमन यग्य उप्रांत विशाल लंगर बंडारी का आयोचन भी क्या क्या जालंदर से हल्चल के लिए कैमरामेंट सुरेंदर बाबा की रीपोर्ट कराए मां बगला मुखी जी दा वोल साचे दरवारे की जै मां बगला मुखी जी अज मां बगला मुखी जी दे सिद्थान जो की पंजाव देविच पहला मंदर मां बगला मुखी जी दा है गुलमोर सिटीच स्थित इस मा बगला मुखी ताम जड़ा लम्मे पिंचौंक दे नजदीक स्थित है मा दे मंदर दे विच जड़ा श्रिंखला बद दिवे हवन यग्यदा आजज़न कीता गया सारे मा दे पक्ताने दूरों दूरों आके महा माईदे चर्णा दे विच अरदास बेंतिया कीतिया और मा को कुशल कशेम मंगी इस दिन आल नाल साड़े सारे सेवादारा बलो मा बगला मुखी धाम प्रस्ट मलो एक करवद प्रार्थना है कती मार्च 2004 दिन रवीवारनू आप आओ आके महा माईदे दरबारते हवन यगे जे शामल हो वो जड़ा मासिक हवन यगे है ते मादा अशीरवाद प्राफ़त जामा बगला मुखी जी जैने मा बगला मुखी जी। आज मा बगला मुखी ताम जो की गुमोर शटी बालापगे जुआ कजेए तो ते माध Works need wanna बीरवार नो हवन जग इंदे उस कड़िदे विच अज वीरवार दा हवन जग कीता गया और उन दे विच पक्षने आ के स्वेर्टो लागातार जड़ा हो महामाई नो अलग लग करना चानना कि कत्ती त्रीक दिन रभी बार एक वटा हवन जगे जगे जड़ा विशाल हवन जगे हंदा हाथ महीने देखी ले द्वार नो उकीता जा रहे हैं सारे पगत स्वेरे साटे अट बजे मंदर पर सर विच पहुच के पिला उजन परशाद कन और उसतो बाद नौ बजे हमर्जय के शुरू होगा और लग बन ग्यारा साटे ग्यारा भी दाख होगा और उसतो बाद लंगर पंडारियता प्रवंग कीता हैं सारे पगत, आप रियान और अपने परवार दे सारे मित्र गरंग उना लेके मादा शीर बागत